काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट्स भी इसे बोल सकते हैं। हाइपर स्टाइल व्हील्स यहाँ अपने को मिलने वाले हैं। प्लेयर नहीं है, फिर भी यहाँ पे अपने को चार स्पीकर्स के साथ में अपने को स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं। चालीस हज़ार अपन एक्स्ट्रा दे रहे हैं तो वहाँ पे फीचर्स भी काफ़ी बढ़िया अपने को मिल जाते हैं। तो इसकी क्वालिटी जो है ना वो बहुत ही प्रीमियम अपने को मिलती है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ nitin ghule और सामने आप देख रहे हैं tata tiago के दो आपके सबसे फेवरेट वेरिएंट, काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट्स भी इसे बोल सकते हैं। एक तरफ है अपने पास tata tiago का XT वेरिएंट और एक तरफ है अपने पास tata tiago का XTO वेरिएंट, मतलब ऑप्शनल वर्सेस XT वेरिएंट की यहाँ पे कंपैरिजन करने वाले हैं। डिटेल कंपैरिजन रहेगा, जो भी आपके कंफ्यूजन है सारे आज दूर होने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है, तो वीडियो में आप एंड तक बने रहिए। और चैनल में जो फर्स्ट टाइम आए हैं फटाफट से Subscribe बटन प्रेस कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। स्टार्ट करेंगे इसके प्राइसिंग से, उसके बाद वॉक अराउंड देखिए, वन बाय वन अपन सारे डिटेल्स देखते हैं। तो सबसे पहले प्राइसिंग मैं आपको बता देता हूँ Tata Tiago XT optional variant की, क्योंकि यहाँ से अपग्रेड अपने को मिल जाता है। तो XT optional अपने को एक्स शोरूम आ जाता है पाँच लाख निन्यानवे हज़ार में। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये लगभग अपने को छः लाख बयासी हज़ार में ऑन रोड आ जाता है। अब बात करें Tata Tiago XT variant की तो ये अपने को छः लाख उनचालीस हज़ार में एक्स शोरूम आ जाता है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये लगभग सात लाख छब्बीस हज़ार में ऑन रोड आ जाता है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है और इस वक्त अपन है Sunil automotives Tata showroom Balaghat में। तो यार यहाँ पे लगभग चालीस हज़ार का डिफरेंस मिल जाता है दोनों ही वेरिएंट में और बहुत बढ़िया फीचर्स ऑफर हो जाते हैं और बहुत बढ़िया अपग्रेड अपने को मिल जाता है। अब वो क्या है वन बाय वन अपन देखते हैं। तो सबसे पहले XTO से अपन स्टार्ट करते हैं। तो यार डायमेंशंस यहाँ अपन नहीं देखेंगे, जो डिफरेंस है ना वो अपन पॉइंट आउट करने वाले हैं। तो फ्रंट प्रोफाइल में अगर देखें तो देखिए सेंटर में अपने को टाटा का लोगो मिल जाता है, पियानो ब्लैक फिनिश में अपने को ट्राई एरो यहाँ पे ग्रिल मिल जाती है। अब हेडलैम्प्स की अगर सेटअप की बात करें तो यहाँ पे रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, साइड में टर्न सिग्नल्स और ऊपर अपने को पायलट लैम्प मिल जाता है। अब इस वेरिएंट में अपने को फॉग लैम्प्स और DRLs नहीं ऑफर होते हैं। तो फ्रंट प्रोफाइल से ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं tata tiago के Optional वेरिएंट के। अब XT वेरिएंट में अगर फ्रंट प्रोफाइल देखें तो सारी चीज़ें अपने को ऑलमोस्ट सेम मिल जाती है। तो फ्रंट प्रोफाइल में तो यहाँ पर डिफरेंस दोनों ही वेरिएंट में अपने को नहीं मिलते। अब साइड प्रोफाइल में अपन जैसे ही जाते हैं तो देखिए यहाँ पे जो व्हील्स है उसके सेक्शन की अगर बात करें तो अपने को यहाँ पे one seventy five sixty five R fourteen, fourteen inch के नॉर्मल स्टील रिम्स मिल जाते हैं। ऊपर से व्हील कवर्स कंपनी अपने को प्रोवाइड करती है। ब्रिजस्टोन के यहाँ पे अपने को टायर्स मिल जाते हैं। अब XT वेरिएंट की अगर बात करें तो यहाँ पे अपने को एक डिफरेंस मिल जाता है। हाइपर स्टाइल व्हील्स यहाँ अपने को मिलने वाले हैं, व्हील कवर्स है, लेकिन यार इसका जो डिज़ाइन है ना बिल्कुल एलॉय व्हील जैसे मिल जाता है। MRF के टायर्स यहाँ दिख रहे हैं और प्रोफाइल जो है ना वो अपने को सेम मिल जाती है। अब फ्रंट में अपने को डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और रियर में मिल जाते हैं ड्रम ब्रेक, तो ब्रेकिंग का सेटअप तो दोनों का ही सेम मिल जाता है। अब ORVM की बात करें तो दोनों साइड अपने को पियानो ब्लैक में मिल जाते हैं और दोनों ही ORVM इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है, फोल्डेबल का ऑप्शन यहाँ अपने को नहीं मिलता। और साथ में यहाँ पे टर्न सिग्नल्स भी इंटीग्रेट किए हुए हैं। अब दोनों की जो चाबी है वो भी अपन देख लेते हैं, यहाँ पे रखी हुई है। तो यहाँ पे अपने को एक फ्लिप की मिल जाती है और दूसरी नॉर्मल की। अब फंक्शंस की अगर बात करें तो लॉक, अनलॉक और फॉलो मी हेडलैम्प, ये तीन फंक्शन मिल जाते हैं और पीछे टाटा का लोगो मिल जाता है। अब XTO variant की जो चाबी है वो अपने को ऑलमोस्ट सेम मिल जाती है, यहाँ कोई डिफरेंस अपने को नहीं मिलने वाला है, तो ये तो सेम ही रहती है अपनी। तो साइड प्रोफाइल से अगर देखें तो आप साइड बाय साइड लुक्स देख सकते हैं, तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं। अब रियर प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही जाते हैं तो देखिए डोर हैंडल्स भी दोनों साइड ही अपने को बॉडी कलर्ड मिल जाते हैं। अब रियर प्रोफाइल में अगर देखें तो ऊपर हाई माउंट स्टॉप लैम्प, दो विंग्स का अपने को डिजाइन मिल जाता है जो कि पियानो ब्लैक में है। सेंटर में टाटा का लोगो, टियागो की बैजिंग मिल जाती है। पूरे के पूरे हेलोजन अपने को टेल लैम्प्स मिल जाते हैं। अब XT variant के रियर साइड में अपन जाते हैं तो सारी चीज़ें यहाँ पे अपने को सेम मिल रही है। रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल रहे हैं, दोनों ही वेरिएंट में अपने को कैमरा नहीं मिलता। अब यहाँ पे जो कैमरा आपको दिख रहा है ये एसेसरीज का पार्ट है। तो चलिए रियर प्रोफाइल में देखें तो साइड बाय साइड में आपको दिखाता हूँ, तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं। तो रियर प्रोफाइल में सारी चीज़ें अपने को सेम मिल जाती है, लेकिन बूट स्पेस को अपन जैसे ही ओपन करते हैं तो यहाँ पे पार्सल ट्रे अपने को नहीं मिलता है। बूट स्पेस तो काफ़ी बढ़िया यहाँ अपने को मिल जाता है, 242 लीटर का यहाँ पे बूट स्पेस मिल जाता है, दो अपने को हुक्स मिल जाते हैं। अब स्पेयर व्हील की अगर बात करें तो यहाँ पे अपने को 13 इंच का यहाँ पे अपने को स्पेयर व्हील मिल जाता है, वो भी लो स्पीड का टायर दिया हुआ है। अब XT variant के साइड में अपन जाते हैं तो यहाँ पे अपने को डिफरेंस मिल जाता है, वो है इसके पार्सल ट्रे का। तो पार्सल ट्रे अपने को XT variant में मिल रहा है, XT optional variant में नहीं मिल रहा है। बूट स्पेस में तो यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं मिल रहे। स्पेयर व्हील एक बार अपन देख लेते हैं तो ये भी अपने को सेम मिल जाता है, मतलब 13 इंच का लो स्पीड का टायर मिल जाता है। तो चलिए बूट स्पेस को यहाँ से बंद कर देते हैं, ऊपर क्लैडिंग मिल जाती है, तो ये हो गया बंद, और इस साइड भी अपन कर देते हैं बंद। तो ये हो गया। तो रियर प्रोफाइल में सारी चीज़ें कंप्लीट होती है। अब चलते हैं इसके इंटीरियर में, क्योंकि एक्सटीरियर में अपने को जो चेंज है वो मिल जाता है इसके हाइपर स्टाइल व्हील्स का। अब इंटीरियर में भी कुछ चेंजेस मिलते हैं, वो अपन देख लेते हैं। तो सबसे पहले अपन XT optional variant देखते हैं। तो XT optional variant के डोर पैनल की बात करें तो देखिए चारों पावर विंडो के बटन यहाँ मिल रहे हैं। और सीट्स की बात करें तो फैब्रिक अपोल्स्ट्री मिलती है, लेकिन यहाँ पे अपने को हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन नहीं मिलता है। अब अंदर चलते हैं और देखते हैं अंदर क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं इस वेरिएंट में। तो उसके लिए चाहिए अपने को चाबी, तो ये अपन ले लेते हैं चाबी। अब इंटीरियर में अपन आ गए हैं XT optional variant के, तो चाबी मैं सबसे पहले लगा देता हूँ। तो ये अपन ने लगा दी चाबी। तो ऐसा कुछ welcome करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, पूरा का पूरा डिजिटल दिया हुआ है। अब बहुत सारी डिटेल्स जो आपको इसकी डिटेल वॉक अराउंड वीडियो में मिल जाएगी, जो आपको चैनल में भी मिल जाएगी, और मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो चलिए यहाँ पे फीचर्स फटाफट देख लेते हैं। टैकोमीटर मिल जाता है, MID मिल जाती है, फ्यूल गेज और ऊपर टेम्परेचर गेज मिल जाता है। अब यहाँ पे स्पीडोमीटर मिल जाता है, रेंज यहाँ दिखा रहा है और ओडोमीटर यहाँ मिल जाता है। सेंटर पे अपने को इंस्टेंट फ्यूल इकोनॉमी मिल जाती है। अब देखिए इसको अपन जैसे क्लिक करते हैं तो ट्रिप ए और ट्रिप बी तो इतने कुछ फीचर्स मिल जाते हैं। अब सेंटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पे ये जो प्लेयर आपको दिख रहा है ना, ये एसेसरीज का पार्ट है, प्लेयर नहीं मिलता है अपने को XT optional variant में। लेकिन बढ़िया बात यह है कि अपने को स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी मिल रहे हैं, साथ में चार स्पीकर्स भी मिल जाते हैं। मतलब प्लेयर नहीं है फिर भी यहाँ पे अपने को चार स्पीकर्स के साथ में अपने को स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं। बाकी डैशबोर्ड की बात करें तो देखिए यहाँ पे अपने को मैनुअल एसी कंट्रोल्स मिल जाते हैं, नीचे ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट और यूएसबी कनेक्टिविटी भी मिल जाती है। यहाँ पे थोड़ा स्पेस और फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स भी मिल जाता है। अब ऊपर साइड अगर देखें तो यहाँ पे अपने को टिकट होल्डर मिल जाता है, सेंटर में आईआरवीएम मिल जाता है जो डे नाइट एडजस्टमेंट के साथ में आता है, तो ये काफ़ी बढ़िया है। और इस साइड अगर देखें तो वैनिटी मिरर यहाँ अपने को नहीं मिलता है। तो फ्रंट में फीचर्स अपन ने सारे देख लिए। और बात करें यहाँ पे सेफ्टी फीचर्स की तो यार दोनों कार में जो सेफ्टी फीचर्स है ना वो भी अपने को सेम मिल जाते हैं। दो एयरबैग्स मिल जाते हैं फ्रंट में, A B S E B D के साथ में कॉर्नर स्टेबिलिटी कंट्रोल भी यहाँ अपने को मिल जाता है। और बात करें यहाँ पे इंजन ऑप्शन की तो दोनों में सेम ही इंजन मिलता है यार, टियागो में तो एक ही इंजन आता है 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन। पावर उसमें काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, लगभग चौरासी बी एच पी की पावर और 113 एन एम का टॉर्क मिल जाता है। तो पावर और जो यहाँ पे माइलेज मिल रहा है ना वो भी काफ़ी बढ़िया कॉम्बिनेशन मिल जाता है अपनी इस कार में। तो अब चलते हैं इसके अपग्रेड की तरफ, मतलब XT वेरिएंट में तो यार आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि अपग्रेड्स इसके वर्थ हैं। चालीस हज़ार अपन एक्स्ट्रा दे रहे हैं तो वहाँ पे फीचर्स भी काफ़ी बढ़िया अपने को मिल जाते हैं। तो अपन चाबी को निकाल देते हैं और चलते हैं अपन XT वेरिएंट के डैशबोर्ड की तरफ। अब देखिए यहाँ पे ORVM को एडजस्ट करने के लिए बटन मिल जाता है। अब XT वेरिएंट के साइड में अपन जाते हैं तो वहाँ पे अपने को बहुत सारे चेंजेस मिलने वाले हैं, बहुत सारे, मतलब अब मैं बताऊंगा वन बाय वन, तो आप देखिएगा। तो चलिए डोर पैनल ओपन करते हैं तो यहाँ पे तो सारी चीज़ें सेम मिल जाती है, कंट्रोल सारे सेम मिल जाते हैं। अब अंदर चलते हैं और देखते हैं वहाँ पे क्या क्या है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपको ड्राइवर सीट हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन मिल रहा है, तो ये काफ़ी बढ़िया फीचर है। और अपन अंदर चलते हैं और सबसे पहले मैं चाबी को यहाँ पे लगा देता हूँ, तो ये लगा दी मैंने चाबी। तो बाकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर तो अपने को सेम ही मिल जाता है, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी यहाँ मिल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे अपने को मिल जाता है XT वेरिएंट में Harman powered music system. Touch panel वाला नहीं है, लेकिन फिर भी देखिए यहाँ पे अपने को जो कैपेसिटिव टच है ना वाला प्लेयर मिल जाता है, लेकिन क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिल रही है। चार स्पीकर्स तो आपको यहाँ भी मिल जाते हैं, वहाँ भी मिल रहे थे, लेकिन हरमन पावर्ड अपने को यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है। बाकी फीचर्स यहाँ पे सारे सेम अपने को मिलने वाला है। ऊपर साइड अगर देखें तो यहाँ पे टिकट होल्डर, सेंटर में IRVM जो डे नाइट एडजस्टमेंट के साथ में आता है, और इस साइड अगर देखें तो वैनिटी मिरर मिल रहा है। मतलब यहाँ पे एक डिफरेंस हो जाता है, वैनिटी मिरर मिल रहा है और यहाँ पे अपने को म्यूजिक प्लेयर मिल रहा है जो कि हरमन पावर्ड है। तो इसकी क्वालिटी जो है ना वो बहुत ही प्रीमियम अपने को मिलती है, साउंड आउटपुट बहुत ज़बरदस्त यहाँ मिल जाता है। वहाँ पे जो अपना म्यूजिक सिस्टम था वो था आफ्टर मार्केट। तो चलिए मुझे लगता है फ्रंट में अपन ने सारी चीज़ें देख ली है। तो डिफरेंस की बात करें तो एक म्यूजिक प्लेयर, ड्राइवर जो सीट है वो हाइट एडजस्टमेंट मिल जाता है और यहाँ पे अपने को एक वैनिटी मिरर मिल जाता है। तो इतने डिफरेंस अपने को मिल जाते हैं इंटीरियर में। अब चलते हैं बाहर।
और रियर सीट का जो डिफरेंस है वो भी अपन देख लेते हैं। तो स्पेस और कंफर्ट तो बिल्कुल सेम ही अपने को मिलने वाला है। हेडरेस्ट अपने को फिक्स्ड मिल जाते हैं और यहाँ पे डिफरेंस अपने को नहीं मिलता, सारी चीज़ें सेम मिल जाती है। और सेंटर में अगर देखें तो यहाँ पे कैबिन लैम्प मिल जाता है जो कि सेंटर में ही दिया है, फ्रंट में अपने को नहीं मिलता है। तो चलिए मुझे लगता है अब सारी चीज़ें अपन ने देख लिए, तो वीडियो को आप समअप करते हैं। मतलब डिफरेंस देखें अपन फोर्टी थाउजेंड अगर आप एक्स्ट्रा दे रहे हैं एक्स टी में, अगर एक्स टी ओ से, तो आपको फीचर्स यार काफ़ी बढ़िया अपग्रेड हो रहे हैं। अब एक्सटीरियर की बात करें तो यहाँ पे हाइपर स्टाइल व्हील्स अपने को मिल रहे हैं। इंटीरियर में अपन जाते हैं तो वहाँ पे अपने को पार्सल ट्रे मिल रहा है, ड्राइवर सीट हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन मिल रहा है, साथ में हरमन पावर्ड म्यूजिक सिस्टम भी मिल रहा है और उसके बाद में एक वैनिटी मिरर भी मिल जाता है। तो इतने सारे फीचर्स अपने को एडिशनल मिल रहे हैं एक्स टी ओ से अगर एक्स टी में अपन अपग्रेड करेंगे। तो मुझे लगता है सारे जो डाउट्स थे आपके क्लियर हो गए होंगे। अब कुछ रह गया होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, उसका जो आंसर है मैं जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूँगा। प्राइसिंग मैं आपको एक और बार बता देता हूँ। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें Tata Tiago X T O variant की तो ये अपने को पाँच लाख निन्यानवे हज़ार में आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो छः लाख बयासी हज़ार में अपने को ये ऑन रोड आ जाती है। अब एक्स टी वेरिएंट की बात करें तो ये अपने को छः लाख उनचालीस हज़ार में आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये सात लाख छब्बीस हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। तो कैसा लगा ये कंपैरिजन प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।